सोशल मीडिया पर एक तस्वीर शेर की जा रही है जिसमें हिंदू पौरानिक देवतान नंदी की मूर्ती दिखती है इसे शेर करते हुए इस और इशारा के आ जा रहा है कि ये किसी मुस्लिम धर्म से जुड़े पूजा सल पर हुई खुदाई में मिली थी ट्विटर और फेस्बुक पर ये तस्वीर ऐसे ही दावे के साथ वाइरल है गूगल रिवर्स इमेज सर्च करने पर आल्ट न्यूज को ये तस्वीर चार सितंबर के लॉस्ट टैंपल्स के ट्वीट में मिली ट्वीट में बताया गया था कि नमकल जिले के मोहनूर के सेलंदी अमान मंदिर में खुदाई के दौरान नंदी की बड़ी मूर्ती मिली थी सोशल मीडिया पर आल्ट न्यूज को इस तस्वीर के शेर किये जाने का सबसे पुराना उदाहरन एक सितंबर 2021 का मिला इस पोस्ट में भी इस तस्वीर को नमकल जिले की बताया गया है और साथ में ये भी बताया गया कि मंदिर की खुदाई के दौरान ये मूर्ती मिली थी नमकल तमिल नाडू का एक जिला है इस आधार पर तमिल में कीवर्ट सर्च करने पर आल्ट न्यूज को दो सितंबर का एक आर्टिकल मिला इसमें बताया गया है कि सैलंदी अमान मंदिर में नवीनी करन का काम चल रहा था और वहीं खुदाई के दौरान नंदी की पुरानी मूर्ती मिली मंदिर के अधिकारियों ने राजस्व विभाग को इस बात की जानकारी दी थी फिलहाल पुरा तत्व विभाग इस मूर्ती की जाच कर रहा है और इसे सेलं म्यूजियम में रखा गया है तमिल न्यूज वेब साइट और न्यूज चैनल ने भी यही बताया कि नमकल के एक मंदिर में खुदाई के दौरान ये मूर्ती मिली थी कुछ मिलाकर इस बात की पुष्टी की जा सकती है कि तमिल नाडो के नमकल में मंदिर की खुदाई के दौरान नंदी की पुरानी मूर्ती मिली थी मगर इसकी तस्वीरे सोशल मीडिया पर शेर करते हुए फर्जी दावा किया गया कि ये मूर्थी मस्चित में खुदाई के दौरान मिली थी झाल